Hello and welcome back to you all on my YouTube channel. So friends, I hope you all are doing well. तो pucet पर हमने बहुत सी videos कवर की हैं और उनमें क्वेश्चंस यही थे कि how to prepare for pucet ug। आप हमें कोचिंग बता दीजिए, स्टडी मटेरियल बता दीजिए, कहाँ से प्रिपेयर करें, कैसे अच्छा रैंक लाएं pucet में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप pucet under graduation courses के लिए प्रिपेयर कर सकते हो और क्रैक कर सकते हो pucet exam. तो मेक श्योर कीजिएगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में और Instagram at the rate RJ Shubham Chandel handle है हमारा, वहां पर भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। So let's start this video. So common entrance test pucet पर जो नॉलेज की वीडियो है कि क्या टेस्ट है ये और कितनी सीट्स हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो मैं वीडियो पहले बना चुका हूं, तो आप उस वीडियो को चैनल पर देखिएगा। इस वीडियो में हम सिर्फ how to prepare की बात करेंगे। तो कोर्सेज ऑफर्ड बी फार्मा और बीएससी ऑनर्स के लिए pucet under graduation का कोर्स होता है। अब अगर आप बी फार्मा के लिए प्रिपेयर करते हो तो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में से कुछ भी, इन दोनों कॉम्बिनेशन में से एक कॉम्बिनेशन चूज कर सकते हो और एग्जाम दे सकते हो। आप बी फार्मा के लिए एलिजिबल हो जाओगे। Anthropology, biochemistry, geology, biophysics, biotechnology, mathematics and computing, microbiology, physics, botany, zoology, physics, electronics, chemistry, ये सारे जो स्पेशलाइजेशंस हैं ये बीएससी में आपको ऑफर किए जाते हैं। अब बात करते हैं कि आप एलिजिबल कैसे होगे और कौन-कौन से exam. BSc and B pharma, B pharma के लिए और BSc anthropology, chemistry, geology, physics, biochemistry, microbiology, biotechnology, biophysics में आप पीसीबी या पीसीएम यानी कि आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का एग्जाम दे सकते हो। ये तीनों एग्जाम अलग-अलग होते हैं, आपके पास चॉइस होती है कि आप बायोलॉजी का दोगे या मैथमेटिक्स का। फिजिक्स और केमिस्ट्री का सेम होता है। अगर आप बॉटनी, बीएससी बॉटनी या जूलॉजी से करना चाहते हो तो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और साथ में बायोलॉजी का जो एग्जाम है वो कंपलसरी है देना। आप मैथमेटिक्स के साथ जूलॉजी और बॉटनी नहीं कर सकते। अगर आप मैथमेटिक्स या मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग ऑनर्स करना चाहते हो तो आपको पीसीएम ही देना पड़ेगा, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स का एग्जाम। सो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इनका क्वेश्चन पेपर का जो सैंपल पेपर है कैसा होता है क्वेश्चन पेपर और आपकी नेगेटिव मार्किंग। तो 60 क्वेश्चंस होते हैं जो कि 2 नंबर के होते हैं। अगर आप मैथमेटिक्स का एग्जाम देना चाहते हो तो आप, अगर आप मैथमेटिक्स या मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटर ऑनर्स करना चाहते हो तो आपको सिर्फ एक मैथमेटिक्स का ही एग्जाम देना पड़ेगा जो कि 60 नंबर का होगा। बट अगर आप कोई और स्पेशलाइजेशन करना चाहते हो बीएससी में या फिर बी फार्मा करना चाहते हो तो आपको मिनिमम तीन एग्जाम देने होंगे, पीसीबी या पीसीएम में से आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। तो आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीन चॉइस होती हैं, तो तीनों में आपके पास साठ साठ क्वेश्चंस आते हैं जो कि दो नंबर हर एक का होता है, यानी कि 120 नंबर का आपका एक एग्जाम होगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स एक एक करके आपके 120, 120, 120 नंबर के होंगे। वन बाय फोर नेगेटिव मार्किंग है और क्वेश्चंस जो होंगे वो सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, आपको थियोरेटिकल पोर्शन लिखने की जरूरत नहीं है। अब 70 मिनट फॉर ईच सेक्शन आपके लिए, आपको 60 क्वेश्चन करने के लिए 70 मिनट दिए जाएंगे, तो आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए तभी आप क्वेश्चन पेपर जो है वो फुली अटेम्प्ट कर पाओगे। और नेगेटिव मार्किंग है तो आपको सिर्फ वही क्वेश्चंस मार्क करने हैं जिनमें आपको पूरा कॉन्फिडेंस है कि ये सही है, तुक्का मार्क करके नहीं आना है। आगे हम बात करते हैं सिलेबस की। सिलेबस में बच्चे कंफ्यूज हैं क्योंकि Panjab University Chandigarh ने कहीं पर यह नहीं बताया है, टॉपिक्स स्पेशलाइजेशन नहीं किया है कि ये ये टॉपिक आएंगे। तो सिलेबस के लिए यहाँ पर आप एनसीईआरटी 11 एंड 12, जो कि इसके लिए बाइबल कहा जाता है कि जैसे बाइबल ग्रंथ है उसमें सारी नॉलेज है, वैसे ही एनसीईआरटी 11 एंड 12 जो है वो बाइबल है pucet ug के लिए। आपको करना यह है कि एनसीईआरटी 11 के और 12 के सारे कॉन्सेप्ट करने हैं। इसके अलावा क्योंकि अगर आप ज्यादा स्टडी मटेरियल, ज्यादा बुक्स या ज्यादा कोचिंग मटेरियल को प्रेफर करोगे तो आपकी प्रिपरेशन वीक होगी, क्योंकि अगर आप कम पढ़ो बट उसे अच्छे से पढ़ो तो आप एनसीईआरटी एंड 11th and 12th की जो है एनसीईआरटी के सारे कॉन्सेप्ट्स आप कर लीजिए, एग्जाम्पल्स कर लीजिए। आगे हम बात करेंगे स्टडी मटेरियल एंड बुक्स की। आपके लिए स्टडी मटेरियल एंड बुक्स क्या है। एनसीईआरटी 11th एंड 12th मैं बात कर चुका हूं पहले ही कि ये आपको करने जरूर हैं, इसके सारे कॉन्सेप्ट। अगर आप मैथमेटिक्स के लिए कम, कम अपना प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको मैथमेटिक्स के सारे सिलेबस कर लेना है 11th एंड 12th का। अगर आप पीसीबी, पीसीएम के किसी भी इसमें स्ट्रीम में कर रहे हो तो आपको उसके सारे कॉन्सेप्ट कर लेने हैं। आगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, तो आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी को एक अनदर लेवल तक ले जाएंगे, आपकी स्ट्रेटजी प्रिपरेशन जो है वो और अच्छी हो जाएगी। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर आपको करने हैं। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर कहाँ से मिलेंगे, ये क्वेश्चंस मेरे पास बहुत ज्यादा आते हैं। मैंने चैनल पर भी अपलोड किए हैं videos previous year question paper की, pucet पर की जो प्लेलिस्ट है आप उसमें देख सकते हैं। वरना आप एग्लेजिम डॉट कॉम जो एक वेबसाइट है वहां से भी आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। अभी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं तो आपको सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पर ही फोकस करना है।
ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पर फोकस करने का मतलब ये नहीं है कि आपको अपने कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं करने और रट्टा मारना है, बट आपको अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, आपको ब्रीफली हर एक चीज पढ़ने की जरूरत होगी, तभी आप अपने ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो सॉल्व कर पाओगे। Preparation strategy, how to prepare, और प्रिपरेशन स्ट्रेटजी में फोकस ऑन कॉन्सेप्ट, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट पर फोकस करना है जो कि एनसीईआरटी की बुक्स में दिए गए हैं, क्योंकि एनसीईआरटी जो है वो Panjab University ने कहा है कि pucet के लिए सारे क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर के भी आपको एनसीईआरटी से ही आ रहे हैं, तो आपको सिर्फ फोकस करना है अपने कॉन्सेप्ट्स पे। अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप इजीली वहां से अपना जो क्वेश्चन पेपर है उसमें एमसीक्यू अटेम्प्ट कर सकते हो। बट अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो एमसीक्यू में आप पक्का गड़बड़ी करोगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो स्ट्रेटजी है वो यही है कि आपको अपने कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करने हैं और एनसीईआरटी पर ज्यादा फोकस करना है। एनसीईआरटी के जो आपके बैक एंड पे जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें एमसीक्यूज भी दिए होते हैं और आपके बोर्ड में भी इस बार तो आपके पास ऑप्शंस थे कि आप एमसीक्यू अटेम्प्ट कर सको, तो उन एमसीक्यू की आपकी प्रिपरेशन वैसे भी अच्छी हो गई होगी, तो आपको एमसीक्यू ही प्रिपेयर करने हैं और कॉन्सेप्चुअल तरीके से आगे बढ़ना है। जब आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करोगे तो एग्जामिनेशन एग्जामिनर चाहे कहीं से भी आपके पास क्वेश्चन पुट कर दे, आप उसे पक्का अटेम्प्ट कर पाओगे। सो फ्रेंड्स, इसमें आपको करना यह है कि prepare according to time and preference. अब आपके पास टाइम कितना है, अगर आपके पास अभी आप इलेवेंथ में हो, आप, आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो, तो आप टॉपिक बाय टॉपिक अपने इलेवेंथ से ही अपने पीसीबी पीसीएम की स्ट्रेटजी जो है वो फॉलो कर सकते हैं, अपने टॉपिक्स क्लियर कर सकते हैं। बट अगर आपके पास महीना दो महीना बचा है एग्जाम के लिए, तो आपको कैसे प्रिपेयर करना है, आपको एटलीस्ट फोर टू सिक्स आवर्स जो है वो अपनी प्रिपरेशन के लिए देने हैं, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम्स भी खत्म हो गए होंगे और फोर टू सिक्स आवर्स में आपको ये लेना है कि आपको वन टू टू आवर्स जो है वो आपको अपने एमसीक्यू के लिए जो सैंपल क्वेश्चन पेपर है वो अटेम्प्ट करने के लिए जरूर देना है, क्योंकि time and preference, time means आपके पास कितना टाइम है उस अकॉर्डिंग आप प्रिपेयर करोगे, और प्रेफरेंस अगर आप मैथमेटिक्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या मैथमेटिक्स आपका स्ट्रॉन्ग है, आप पीसीएम के लिए अप्रोच कर रहे हो, पीसीएम आपने सिलेक्ट किया है, तो आप जो पोर्शन आपका स्ट्रॉन्ग है उस पर ज्यादा फोकस कीजिए ताकि आप उसमें अच्छा स्कोर कर पाओ, और अगर बाकी में आप लूज कर जाओ तो वो पोर्शन आपका रिकवर हो जाए। तो जो पोर्शन आपका स्ट्रॉन्ग है, जो कॉन्सेप्ट्स आपने अभी तक पढ़े ही नहीं है और आपको लगता है कि ये ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और आपके पास टाइम कम है, तो आप उन कॉन्सेप्ट्स को छोड़ सकते हैं। और फ्रेंड्स प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा।
So solve previous year question paper, give sample questions. तो सैंपल क्वेश्चन पेपर आपको करने हैं। pucet के एग्जाम से पहले वेबसाइट पर भी जो है वो क्वेश्चंस आ जाते हैं कि इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, तो वो जब आएंगे तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। Solve previous year question paper जो कि एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपकी प्रिपरेशन का। पहले भी मैं दो तीन बार वीडियो में बोल चुका हूं और अब फिर बोल रहा हूं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपकी प्रिपरेशन को नेक्स्ट लेवल तक ले जाएंगे और स्टूडेंट्स से आगे आपको वही करेंगे। और पिछली इस स्लाइड में मैंने आपको बताया था कि टाइम और प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग अगर आपका मैथमेटिक्स अच्छा है, फिजिक्स अच्छी है, केमिस्ट्री अच्छी है, या जो कॉन्सेप्ट आपने पहले किए हुए हैं उन्हें आप, अगर आपके पास टाइम कम है तो आप बार बार उन्हें कीजिए, बार बार रिवाइज कीजिए, ताकि उस पोर्शन में से आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो, ना कि उसमें से जो आपका अभी तक आपने अटेम्प्ट ही नहीं किया है एक बार भी नहीं। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी प्रिपरेशन की videos. Thank you so much for watching. इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर कोई और क्वेरी है आपकी और क्वेश्चन है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको जरूर रिप्लाई करेंगे। Instagram at the rate R J Shubham Chandel और Shubham Chandel at the rate दो हज़ार चार जी मेल डॉट कॉम, आप वहां पर भी हमें ईमेल कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much for watching, like share and subscribe. Thank you.